आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि if A is equal to one comma four and B is equal to two comma three comma six, मतलब ए में वन और फोर एलिमेंट है, बी में थ्री, टू थ्री सिक्स है एंड सी में टू थ्री सेवन है, then which of the following is correct. ये अपने पास ऑप्शन है, ठीक है। चलो तो देखो ए क्रॉस में बी यूनियन सी, ठीक है। तो देखो हम बी यूनियन सी पहले निकालते हैं। तो देखो ए के एलिमेंट मैं लिख लेता हूँ पहले, वन कामा क्या है फोर है, ठीक है। एंड बी के एलिमेंट क्या है, ये है two comma three comma six है एंड सी के एलिमेंट कितने हैं, टू कॉमा थ्री कॉमा सेवन है, ठीक है। चलो तो देखो बी यूनियन सी निकालने का मतलब क्या होता है कि बी और सी दोनों के एलिमेंट होने चाहिए, ठीक है। तो बी यूनियन सी जो आएगा वो हो जाएगा, देखो टू दोनों में है तो बस एक टू लिखा जाएगा, थ्री भी दोनों है तो थ्री लिखा जाएगा, रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर सेवन है, ठीक है। तो बी और सी कुल मिला के जितने एलिमेंट थे वो हमने लिख लिए हैं डिस्टिंक्ट एलिमेंट, ठीक है। तो बी यूनियन सी आ गया ये, ठीक है। अब ए क्रॉस में बी यूनियन सी, इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि एक ऑर्डर्ड पेयर आएगा, ठीक है, जिसमें अगर मैं मान लूँ कि ये A comma B order pair बन रहा है, ठीक है, तो इसमें हमारा ए जो बिलोंग करना चाहिए वो ए, ए, स, ए इस सेट को बिलोंग करना चाहिए और ये जो मेरा बी बिलोंग करना चाहिए वो हमारा बी यूनियन सी सेट को बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। चलो तो देखो यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो ए के एलिमेंट कितने हैं, ए के एलिमेंट है वन कॉमा फोर है, ठीक है। तो अपना ए के वैल्यू वन और बी के वैल्यू क्या हो सकती है, यहाँ पर देखो बी, बी यूनियन सी इसकी वैल्यू कितनी हो सकती है, इतना हो सकता है। तो ये one comma two, one comma three, one comma six, one comma seven ये हो जाएगा, ठीक है। अगर मेरा ए की वैल्यू क्या होती थी, ए की वैल्यू यहाँ पर देखो फोर हो जाती तो फोर के साथ भी यही आता सबके सब, four comma two, four comma three and four comma six and four comma seven आता, ठीक है। चलो और इस साइड में क्या गिवन है, ए क्रॉस में बी, तो ए क्रॉस में बी भी निकाल लेते हैं। चलो तो ए क्रॉस में बी, इसका मतलब होता है कि फर्स्ट एलिमेंट अपना ए का होगा, सेकंड एलिमेंट अपना बी का होगा। तो फर्स्ट एलिमेंट अपना ए के सेट में वन है, ठीक है, और बी के में सेट में क्या क्या है, बी के सेट में टू थ्री एंड सिक्स है। तो ये हो जाएगा टू, वन के साथ थ्री भी हो सकता है, वन के साथ सिक्स भी हो सकता है। अभी एक एलिमेंट में फोर था तो फोर के साथ टू, फोर के साथ थ्री एंड फोर के साथ सिक्स हो सकता है, ठीक है। तो ए क्रॉस में बी तो ए आ गया, ए क्रॉस में सी भी निकाल लेते हैं। चलो तो देखो ए क्रॉस में सी, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए का एलिमेंट वन है और सी के एलिमेंट में क्या क्या है, सी के एलिमेंट है हमारा टू थ्री सेवन है, तो हो जाएगा टू और थ्री और सेवन हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ फोर के साथ two and three and seven हो जाएगा, ठीक है। तो ए क्रॉस सी भी आ गया है। चलो तो अब देखो यहाँ पर b माइनस में c की भी ज़रूरत है, c माइनस में b की ज़रूरत है। तो b माइनस में c ये कितना हो जाएगा, इसका मतलब ये होता है कि हमारा इसका a कॉमा b इस तरह से होना चाहिए, ठीक है, कि इसका मतलब ये होता है कि b के सारे एलिमेंट लिखो, लेकिन जो c में है ना b के कॉमन उसको हटा दो, ठीक है। तो देखो b में क्या क्या थे, b में हमारे थे two comma three comma six और c में है two comma three comma seven. तो b में जो c के कॉमन है ना उनको हटा दो, ठीक है। तो क्या बचेगा, टू हट जाएगा, थ्री हट जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ सिक्स बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये b माइनस में सिक्स, b माइनस में c की वैल्यू आ गई है, सिर्फ सिक्स आ गई है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर c माइनस में b है, तो c माइनस में b भी निकाल लेते हैं। C माइनस बी का मतलब c के एलिमेंट में से b के एलिमेंट पूरा निकाल दो। तो c के एलिमेंट में से b के एलिमेंट ये देखो टू कॉमा थ्री दोनों में कॉमन है, इनको हटा देंगे तो बचेगा क्या, सिर्फ सेवन बचेगा, तो हो जाएगा मेरा सेवन, ठीक है। चलो अब हम ऑप्शन चेक कर लेते हैं। तो देखो ए क्रॉस में बी यूनियन में सी वो हम निकाल चुके हैं, ठीक है। देखो ए क्रॉस में बी यूनियन में सी ये हम निकाले हुए हैं, ठीक है। अब ये इक्वल है किसके, ए क्रॉस में बी और इसका यूनियन किया गया है ए क्रॉस में सी के साथ। तो ए क्रॉस में बी देखो ये है, ए क्रॉस में सी ये है, इन दोनों का अगर मैं यूनियन करूंगा तो देखो क्या क्या आएगा, ये आएगा, ये आएगा, ये दोनों में कॉमन है तो बस एक ही लिखेंगे, ये आएगा और ये सब के सब कॉमन है, ये दोनों कॉमन है तो ये दोनों में से बस एक ही लिखेंगे। यहाँ पर फोर कॉमा सिक्स है तो ये भी आएगा और ये भी आएगा, ठीक है, और ये भी आएगा। तो देखो यहाँ पर ये जो वैल्यू है इसमें देखो ये सारे के सारे एलिमेंट है कि नहीं है, देखो one comma two, one comma three, one comma six, four comma two, four comma three, four comma six, four comma seven और वन कॉमा सेवन भी है, ठीक है। इसका मतलब कि ये वाला क्या है, सही है, ठीक। अब देखो बी इंटरसेक्शन सी यहाँ पर है, तो बी इंटरसेक्शन सी मतलब दोनों में जो कॉमन है, दोनों में कॉमन क्या है, टू कॉमा थ्री है, तो बी इंटरसेक्शन सी ये हो जाएगा मेरा कितना के इक्वल, टू कॉमा थ्री के इक्वल, ठीक है। अब इसका हम ए के साथ क्रॉस प्रोडक्ट कर रहे हैं, तो ए में एलिमेंट हमारा था सिर्फ वन एंड फोर था, ठीक है। तो ए क्रॉस में बी इंटरसेक्शन सी इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो यहाँ पर हो जाएगा वन के साथ टू आएगा, वन के साथ थ्री आएगा, और फिर उसके बाद फोर के साथ टू आएगा एंड फोर के साथ थ्री आएगा, ठीक है, यही एलिमेंट होंगे, ठीक है। तो ये इक्वल है किसके, ए क्रॉस में बी और इंटरसेक्शन ए क्रॉस में सी, ठीक है। तो ए क्रॉस में बी ये है, ए क्रॉस में सी ये है, इन दोनों का अगर मैं इंटरसेक्शन करूंगा तो क्या क्या आना है, इन दोनों के इंटरसेक्शन में ये आएगा, देखो ये दोनों इंटरसेक्शन में है, ये दोनों कॉमन है, ठीक है, और उसके साथ साथ ये कॉमन है, ये कॉमन है, ये दोनों कॉमन है, ठीक है। तो हमारा one two one three four two और फोर थ्री आएगा। तो देखो one two one three four two four three, मतलब ये सही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये सेकंड वाला भी ऑप्शन क्या है अपना, सही है, ठीक है। थर्ड वाला देख लेते हैं। तो ए का क्रॉस किया गया है बी माइनस में सी के साथ, तो देखो यहाँ पर बी माइनस में सी कितना है, सिक्स है, और ए अपना ये है, तो ये ए क्रॉस में बी माइनस में सी, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखो वन के साथ सिर्फ सिक्स आ सकता है एंड फिर उसके बाद फोर के साथ भी सिर्फ सिक्स आ सकता है, ठीक है। ये हो जाएगा मेरा ए क्रॉस में बी माइनस में सी, और ये इक्वल है किसके, ए क्रॉस में बी माइनस में ए क्रॉस में सी। तो देखो ए क्रॉस में बी ये है, ए क्रॉस में सी ये है, तो अगर इन दोनों को माइनस करना है, इसका मतलब कि ए क्रॉस बी में से जो कॉमन है ए क्रॉस सी में उसको हटा देंगे, ठीक है। तो क्या क्या हटाना है यहाँ पर, यहाँ पर देखो इसको हटा देंगे, ठीक है, ए क्रॉस बी में से हटाएंगे, चलो इधर से हटाते हैं, तो इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे क्योंकि कॉमन है, इसको हटा देंगे और इसको हटा देंगे, तो बचेगा क्या, वन कॉमा सिक्स और फोर कॉमा सिक्स। और यहाँ पर देखो हमने निकाला क्या है, वन कॉमा सिक्स और फोर कॉमा सिक्स, मतलब ये भी क्या है, सही है, ठीक है। तो चलो ये भी अपना सही हो गया। ये लास्ट वाला देख लेते हैं। तो देखो ए क्रॉस में सी माइनस में बी किया गया है, सी माइनस में बी क्या है, सेवन है, ठीक है। तो ए क्रॉस में सी माइनस में बी ये किसके इक्वल हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा मेरा one comma seven and one comma sorry four comma six seven हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो एक एलिमेंट वन कमा फोर है लेकिन ये सी माइनस में बी का एलिमेंट सिर्फ सेवन है, ठीक है। तो ये आ जाएगा। अब ये यहाँ से देखो ये ए क्रॉस में सी माइनस में बी करेंगे तो वो तो हम निकाल चुके हैं, ठीक है, one comma seven four comma seven, और ए क्रॉस में बी माइनस में ए क्रॉस में सी करेंगे तो कितना आएगा, देखो यहाँ पर ए क्रॉस में बी में से हम ए क्रॉस में सी का एलिमेंट जो कॉमन है वो हटा देंगे, ठीक है। तो देखो कॉमन है, यही क्रॉस किया हुआ, यही चारों के चारों कॉमन है, ठीक है। तो बचेगा क्या, वन कॉमा सिक्स बचेगा एंड फोर कॉमा सिक्स बचेगा, लेकिन यहाँ पर एलिमेंट क्या है, one comma seven and four comma seven, इसका मतलब ये इक्वल थोड़ी है, ठीक है। तो ये इक्वल नहीं है, इसका मतलब कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता। तो ये तीनों शुरुआत के आंसर सही है, ठीक है। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।